हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत करता हूँ और एक न्यू वीडियो में। आज हम लोग देखने वाले हैं VAF meter का कनेक्शन। ठीक है, लास्ट वीडियो में हम लोग ये देखे थे कि VAF meter का पैरामीटर्स कैसे सेटिंग किया जाता है, पैरामीटर्स कैसे चेक किया जाता है और VAF meter को कैसे प्रोग्रामिंग किया जाता है। लेकिन इस वीडियो में आज हम लोग देखेंगे VAF meter का कनेक्शन कैसे किया जाता है। हम लोग दो टाइप के कनेक्शन देखेंगे, एक स्टार कनेक्शन और एक डेल्टा कनेक्शन। तो ये वाला वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं जाके देख लीजिए और मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा। तो ये लास्ट वाला वीडियो में एक पैरामीटर्स था, हम लोग चेक किए थे कि स्टार सिलेक्शन करना पड़ता है या डेल्टा सिलेक्शन करना पड़ता है। ठीक है, तो कौन सा बेसिस में करना पड़ता है, जैसे कि ये जो मीटर है, मीटर में कौन सा टाइप का कनेक्शन हुआ है। अगर स्टार हुआ है तो उस जो पैरामीटर्स में स्टार सिलेक्शन करना पड़ता था, और अगर डेल्टा हुआ है तो उस सिस्टम पे डेल्टा सिलेक्शन करना पड़ता था। ठीक है, तो दो पैरामीटर्स वहाँ पे था, स्टार और डेल्टा। जो कनेक्शन मीटर में हुआ है वो हम लोग को चूज़ करना चाहिए। ठीक है, तो वो वाला वीडियो जाके देख लीजिए, उसमें पूरा डिटेल में बोला गया है क्या क्या है, कैसे सेटिंग करना है, क्या करना चाहिए। उसके बाद ये वाला देखिए तो फिर डाउट पूरा क्लियर हो जाएगा। सो वीडियो के एंड तक देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पंकज और आप लोग देख रहे हैं The Engineering Waley यूट्यूब चैनल। तो फिर चलिए दोस्तों वीडियो के स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं VAF meter का मैं ऑलरेडी यहाँ पे डायग्राम बना के रखा हूँ कि कैसे कनेक्शन होता है। ठीक है, ये स्टार कनेक्शन है और ये डेल्टा कनेक्शन है। ठीक है, तो अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं फिर ये ले सकते हैं। स्टार कनेक्शन देखते हैं कि कैसे होता है। ठीक है, ये वाला कनेक्शन भूल जाइए, पहले हम लोग स्टार कनेक्शन देखते हैं। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग का जो ये मीटर है, मीटर का बैक साइड ऐसा है और फ्रंट साइड कुछ ऐसा दिखता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो मॉडल जो था ELF3259 Schneider Electric का है ये मीटर। मीटर को चलने के लिए एक ऑक्सिलरी सप्लाई भी चाहिए। ऑक्सिलरी सप्लाई क्या है, 80 voltage to 270 volt AC। ठीक है, एसी voltage में ये ऑपरेट होता है, इसको एक ऑक्सिलरी सप्लाई चाहिए जैसे कंट्रोल voltage. अभी देखिए यहाँ पे है, ये देख सकते हैं लाइन, ये आर, ए वाई, ए बी और एक ये न्यूट्रल। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं लाइन 1, लाइन 2, लाइन 3 और न्यूट्रल। voltage क्या है, 415 वोल्ट एसी। ठीक है, तो यहाँ पे तीन सीटी चाहिए, यहाँ पे देख सकते हैं 1 2 3, ये सीटी है, ग्रीन कलर का जो देख सक-, देख सकते हैं ये वाला सीटी है। ठीक है, और इस साइड हम लोग का लोड है, करेक्ट। तो voltage इस साइड से इधर फ्लो हो रहा है, ठीक है, नीचे जा रहा है voltage या current, ओके। और हम लोग का सीटी है, हम लोग ने सीटी यहाँ पे लगा दिया तीन सीटी, और सीटी का जो डायरेक्शन जो होगा ऑपोजिट साइड होता है, सभी को पता होगा। ठीक है, देखिए ये ऊपर साइड दिखाया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं एरो मार्क, ये ऊपर, ऊपर से यहाँ पे आ रहा है। ठीक है, और यहाँ पे जो है मीटर का सीटी का कनेक्शन एस वन S two S one S two S one S two, ठीक है। तो ये आर फेस का है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं ये आर फेस का सिटी है। आर फेस का सिटी एक केबल यहाँ से जा रहा है, जाते हुए यहाँ पे जो मीटर का जो कॉन्टैक्ट है S one S two S one S two S one S two, तीन सिटी कनेक्शन करने के लिए कॉन्टैक्ट दिया गया है। यहाँ पे ये टीवी भी है one two three four five six, ठीक है, टीवी नंबर है। तो देखिए यहाँ पे आर फेस का जाके एस वन में लग गया है, ठीक है। अभी वाई फेस का सिटी ए वाला है, देख सकते हैं वाई फेस, वाई फेस का सिटी यहाँ पे देख सकते हैं केबल जा रहा है, जाते हुए यहाँ पे इस मीटर का कॉन्टैक्ट एस वन पे जाकर लग गया है, ठीक है। और ये बी फेस का है, देख सकते हैं बी फेस का है, तो बी फेस का सेम सेम ऐसा गया है, ये ओवरलैप किया गया है, ठीक है। और इसके सीधा आते हुए यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट है एस वन कॉन्टैक्ट इसमें लग गया है, ठीक है। तो तीनों का कनेक्शन यहाँ, यहाँ पे हो गया है आर वाई बी, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं। और <clears throat> यहाँ जो एस वन, जो आर फेस का जो एस वन था, इसका एस टू निकलते हुए सिटी का अपोज और जो टर्मिनल एक रहता है वहाँ पे चला गया है। सेम इसका भी ऐसा है, वाई फेस का भी सेम ऐसा गया है, देख सकते हैं। और बी फेस का भी देख सकते हैं, यहाँ से होते हुए डायरेक्ट यहाँ पे गया है, ठीक है। तो ऐसे करके जो सिटी का कनेक्शन कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं पूरा ये सिटी है, यहाँ से गया है, यहाँ से आया है, यहाँ से रिटर्न होके फिर ऐसे सर्किल में ऐसे घूमता रहता है, ठीक है। सेम इसका भी ऐसा है, यहाँ से गया है, यहाँ से कनेक्शन ऐसे हुआ है, ये क्लोज लूप है पूरा, देख सकते हैं ऐसे ऐसे, ठीक है। ये सिटी का कनेक्शन हो गया है। अभी ये जो मीटर को तीन फेज voltage भी देना पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ये आर वाई बी किया है, ये लोड साइड है, अपोजिट साइड में लोड है, तो यहाँ से ये लूप किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ से एक यहाँ पे आ रहा है, ये फ्यूज़ है, ठीक है। ये जो है फ्यूज़ का सिंबल है, R Y B and neutral, ठीक है, ये फ्यूज़ का सिंबल है, करेक्ट। अभी देख सकते हैं ये आर फेस के ओवरलुक करते हुए यहाँ से जाते हुए यहाँ पे वी ऑन, वी ऑन पे चला गया, वाई फेस का सिम ऐसे ओवरलुक करते हुए वी टू में चला गया, voltage का है, और बी का भी ऐसे ओवरलूप एक करते हुए वी थ्री में चला गया, ये भी voltage का है, ठीक है। और न्यूट्रल यहाँ से डायरेक्ट दे दिया गया है, ठीक है। तो ये voltage का कनेक्शन ऐसे हो गया है और सिटी का कनेक्शन ऐसे हो गया है, ठीक है। हाँ, और एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, अगर ये इस सर्किट का अगर लाइन मान लीजिए अगर 6.6 के वी होता है या तो 11 के वी होता है, तो तब जाके आप लोगों को यहाँ पे पीटी लगाना पड़ेगा। क्योंकि मैं यहाँ पे पीटी इसलिए नहीं लगाया हूँ क्योंकि जो ये यहाँ पे 415 voltage है, ठीक है, 415 वोल्ट एसी है, ठीक है, 415 voltage है, लो voltage है, इसलिए यहाँ पे मैं पीटी यूज़ नहीं किया हूँ। अगर हाई voltage रहता है तो यहाँ पे पीटी यूज़ करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो पीटी का भी रेशियो होता है, जैसे कि अगर 6.6 रहेगा बटा 110 रहता है, प्राइमरी सेकेंडरी साइड रहता है, ठीक है, और सेकेंडरी साइड ऑलवेज 60 रहता है, 110 वोल्ट, करेक्ट। तो अगर हैवी voltage है तो पीटी लगा के हम लोग voltage मेजर कर सकते हैं, तो यहाँ पे मैं पीटी यूज़ नहीं किया हूँ, ठीक है।
और तो स्टार कनेक्शन सिंपली ऐसा ही है, ठीक है। हाँ, और एक चीज़ है जो यहाँ पे जो हम लोग ऑक्सिलरी जो सप्लाई देते हैं ये कंट्रोलिंग ट्रांसफार्मर से देना चाहिए, ठीक है। जो कंट्रोलिंग सप्लाई रहता है एनी पैनल्स पे, तो वहाँ से यहाँ पे देना चाहिए, करेक्ट। तो स्टार कनेक्शन ये कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो सेम ऐसा ही है, एज इट इज सेम है, बस थोड़ा सा ही चेंज है डेल्टा कनेक्शन में। तो यहाँ पे देख सकते हैं अब ये डेल्टा कनेक्शन है, सेम यहाँ पे फोर फिफ्टीन voltage है, line one line two line three। तो यहाँ से यहाँ तक लोड का साइड जा रहा है आर वाई बी, और सेम ऐसे ही सिटी का एक दो तीन सिटी है, सेम ऐसे सिटी का कनेक्शन ऐसे किया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं आराम से, ठीक है। ये यहाँ का सिटी और यहाँ का सिटी सेम ही कनेक्शन है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं पूरा क्लोज लूप किया गया है तीन सिटी को, ठीक है। तो ये सिटी हो गया और ये सेमी मॉडल है, सेमी मॉडल का ये है, ठीक है। यहाँ पे सेम voltage यहाँ से यहाँ देते हुए यहाँ पे दे रहे हैं आर वाई बी। खाली हाँ एक चीज़ यहाँ पे डिफरेंस है डेल्टा में, क्या है, हम लोग यहाँ पे जो क्या है यहाँ पे न्यूट्रल नहीं देते हैं, ठीक है। तो इस स्टार कनेक्शन में हम लोग क्या देख सकते हैं, अगर इसमें हम लोग अगर voltage चेक करेंगे तो हम लोग फेज voltage देख सकते हैं, ठीक है। आर और न्यूट्रल के बीच में कितना voltage है, वाई बी के न्यूट्रल में कितना voltage है, बी और न्यूट्रल के बीच में कितना voltage है, हम लोग चेक कर सकते हैं। लेकिन ये डेल्टा सिस्टम में हम लोग जो फेज voltage चेक नहीं कर सकते, इसमें ऑलवेज लाइन voltage ही शो करता रहेगा, ठीक है। तो सेम ऐसे इसको ऑक्सिलरी सप्लाई चाहिए वही सेम, ठीक है। तो कंट्रोल ट्रांसफार्मर से यहाँ पे देना चाहिए। और यहाँ पे ये फ्यूज़ है, ये लोड के साइड जा रहा है, सेम यहाँ पे V two V on V two V three में यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं खाली न्यूट्रल में नहीं दिया गया है, करेक्ट। तो खाली दोनों ही सेम है, खाली यहाँ पे न्यूट्रल सप्लाई नहीं है, ठीक है। तो ऐसे करके स्टार कनेक्शन और डेल्टा कनेक्शन कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि इसका कनेक्शन कैसे किया जाता है, ठीक है। तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। फिर मिलेंगे ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.